Student, welcome back to my YouTube channel India Education pathshala में बच्चों आपका स्वागत है। आज से मैं एक नई सीरीज अपनी एलेवेंथ क्लास की जो फ्लोरिकल्चरिस्ट, जो फ्लोरिकल्चर की हमारी बुक है, तो उसको हम संपूर्ण पूरी बुक का अध्ययन इस वीडियो में हम करेंगे। आ, इसमें क्या होगा बच्चों, आपको जो मैं पढ़ाऊँगा तो मैं कम से कम पंद्रह से बीस वीडियो में आपको मैं ये पूरा आपका इलेवेंथ का सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो बच्चों आपको हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, जिससे कि आने वाली वीडियो आपके पास में जल्द से जल्द पहुंच जाए, है ना। तो यहाँ पे आप इलेवेंथ का जो सिलेबस है बहुत ही आ, मतलब बड़ा सिलेबस है, तो उसको एक शॉर्ट तरीके से मैं आपको यहाँ पे समझाऊंगा। आप व्यावसायिक शिक्षा पाठ्यक्रम को लेकर के आप एग्रीकल्चर ट्रेड इस वर्ष आपने इलेवेंथ में लिया है, तो ये दो साल का आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ दो साल साल का आपका ये कोर्स है जिसमें फ्लोरिकल्चर आप पढ़ेंगे, है ना। तो जैसे कि विषय सूची आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, फूलों की खेती का परिचय, इकाई एक में आप यही पढ़ेंगे सिर्फ फूलों की खेती का परिचय। उसके बाद में दूसरी चीज़ इकाई दो, इकाई दो में आप नर्सरी प्रबंध पढ़ेंगे और उसके बाद में जो औजार खेतों में यूज़ कर किए जाते हैं, तो इकाई तीन में आप औजार और उपकरण के बारे में पढ़ोगे, है ना। तो बहुत ही बेसिक और बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको समझाऊंगा। बस आप क्या करें कि वीडियो को एक या दो बार ज़रूर देखें, जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आ जाएं। तो एग्रीकल्चर में क्या होता है बच्चों की एग्रीकल्चर में आपको खुद आप, आप कल्चर को देख करके समझने वाली बात है, इसमें कोई रटने की ज़रूरत नहीं है आपको। जो मैं समझाऊंगा, जिसने एक बार भी वीडियो को अच्छे से समझ लिया तो वो एग्ज़ाम में जा कर के अच्छे से लिख सकता है ना, एग्ज़ाम में अच्छे से लिख सकता है। इकाई चार में हम पढ़ेंगे खेत तैयार करना और संवर्धन के कारण कार्य, है ना। उसके बाद में अपना इकाई पाँच पौधों का पोषण और सिंचाई, पोषण क्या देंगे, सिंचाई कैसे करेंगे, है ना। उसके बाद में इकाई छः, इकाई छः में पढ़ेंगे कीट पीड़क, रोग, खरपतवार कैसे नुकसान पहुंचा रहे हैं अपने फसलों को। ये बहुत ही बेसिक बेसिक टॉपिक है ये, ठीक है। तो आज हम स्टार्ट करते हैं इकाई एक, फूलों की खेती, फ्लोरिकल्चर, ठीक है। तो फ्लोरिकल्चर को हम ज़रा समझेंगे। फ्लोरिकल्चर बागवानी की वह शाखा है जिसमें हम क्या करते हैं, फूलों का अध्ययन करते हैं। क्या करते हैं, फूलों का अध्ययन करते हैं ना। फूलों की खेती फ्लोरिकल्चर एक विशाल क्षेत्र है जिसमें सभी प्रकार के सजावटी पौधे क्या करते हैं, हम लगाते हैं। जो सजावटी पेड़ लगाए जाते हैं वो उसी को हम क्या कहते हैं, फ्लोरिकल्चर, ठीक है। बागवानी की ऐसी शाखा है जिसमें हम सजावटी पेड़ लगाते हैं, सजावटी पेड़ का अध्ययन करते हैं ना। खेती और उत्पादन शामिल है, जैसे क्रोटन, कैक्टाई, आर्किड, घास और बाँस। खेती के अलावा इसमें बगीचों और लेआउट और डिजाइनिंग, विभिन्न शैलियों का अध्ययन और उद्यान और भूनिर्माण की विशेषताएँ शामिल है। फ्लोरिकल्चर में राजस्व सृजन के विभिन्न क्षेत्रों में कट फ्लावर का उत्पादन, खुले फूल का उत्पादन। बच्चों कट फ्लावर को समझें जरा। कट फ्लावर वो फूल होते हैं, वो फूल होते हैं, किस टाइप के फूल होते हैं जिसके साथ में हम डंठल सहित उनको तोड़ते हैं, काटते हैं, तो वो कट फ्लावर कहलाते हैं ना, जिनमें डंठल लगा होता है। और खुले फूल वो फूल होते हैं जिनमें क्या हम सिर्फ फूल को तोड़ते हैं, फूल को तोड़ते हैं, डंठल को नहीं तोड़ते। जैसे आपने देखा होगा गेंदा का हम किस टाइप से तोड़ते हैं, गेंदा को जो डंठल सहित नहीं तोड़ते हैं ना, मतलब फूल चुनते हैं, तो उसको हम खुला फूल कहते हैं। और वह फूल जिसको हम क्या डंठल सहित मतलब वो करते हैं, तो ये कट फ्लावर हो गया, ये खुले फूल हो गए। ठीक है बच्चों, आसानी से आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, कट फ्लावर का उत्पादन, खुले फूल का उत्पादन, नर्सरी के पौधों, गमले में लगे हुए पौधे, बीज उद्योग और सुगंधित तेल, ये सारी चीज़ हम कैसे फूलों से प्राप्त करते हैं। इसमें वर्ष भर में रोजगार के अवसर पैदा होते हैं। भाई आप अच्छी नर्सरी फ्लोरिकल्चर की बना के रखोगे तो आप रोज़गार भी दे सकते हो, जो मजदूर हैं उनको रोज़गार मिल जाएगा और रोज़गार के अवसर सदैव मिलते रहते हैं। ठीक है, तो ये तो आपके क्या हो गया, फ्लोरिकल्चर का एक परिचय हो गया। अब ज़रा समझते हैं फ्लोरिकल्चर होता क्या है, इसकी परिभाषा, डेफिनेशन ये आती है, आईएमपी मोस्ट आईएमपी है, इसको याद रखना, ठीक है। देखो आप वीडियो को भी देख के अच्छे से ध्यानपूर्वक आप वीडियो को देख के जाते हो बच्चों, तो मैं बता रहा हूँ आप वीडियो से ही आप बहुत सारे प्रश्नों को अच्छे से हल कर सकते हो, वीडियो के माध्यम से ही आप एग्जाम में बहुत कुछ कर सकते हो। इसलिए आपको प्रश्न उत्तर समझने से, याद करने से, रटने से ज़्यादा अच्छा है कि आप वीडियो देख करके एग्जाम देने जाओ, तो आप बिल्कुल आप सारी चीज़ें लिख करके ज़रूर आओगे। इस वीडियो को ज़रूर आप समझो अच्छे से, आप ज़रूर लिख के आओगे, ठीक है। तो समझते हैं फ्लोरिकल्चर की परिभाषा। ये परिभाषा मोस्ट आईएमपी परिभाषा है, आती ही है ये, है ना, इसको याद कर लेना आपने को। फ्लोरिकल्चर बागवानी की एक शाखा है, ठीक है, एक शाखा है जो सजावटी पौधों की खेती, प्रसंस्करण और विपणन, विपणन यानी बेचना, बगीचों के साथ भूनिर्माण और रखरखाव से संबंधित है, ताकि आसपास का सौंदर्य की दृष्टि से सुखद वातावरण दिखाई दे। कितना, कितनी सरल परिभाषा है कि भाई फ्लोरिकल्चर बागवानी की एक ऐसी शाखा है जो सजावटी पेड़, सजावटी पेड़ की खेती, प्रसंस्करण, विपणन और बगीचों के साथ भूनिर्माण, ये सबका क्या करते हैं, इसमें अध्ययन करते हैं, रखरखाव संबंधित है, ताकि आसपास का सौंदर्य बना रहे। सौंदर्य बनाने के लिए हम इनको लगाते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं बच्चों, फ्लोरिकल्चर कहते हैं, है ना। ठीक है, आगे देखते हैं जरा। अब आगे है भारतीय अर्थव्यवस्था में फूलों की खेती। अब भारतीय अर्थव्यवस्था में फूलों की खेती में क्या है, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड डेटाबेस के अनुसार देश में अग्रणी फूल उत्पादन राज्य कौन सा है, ये याद रखना है, मोस्ट आईएमपी चीज़ है कि भाई भारतीय बागवानी डेटाबेस भारतीय बागवानी बोर्ड डेटाबेस के अनुसार तमिलनाडु तमिलनाडु क्या है भाई? अपने देश में सबसे अग्रणी राज्य है जहाँ फूलों का उत्पादन सबसे ज़्यादा हो रहा है। ठीक है, ये याद रखना है आपको, सबसे अग्रणी है। इसके बाद में कर्नाटक है अपना, ठीक है, सबसे पहले नंबर पे तमिलनाडु और दूसरे नंबर पे कर्नाटक, ठीक है, उसके बाद में आ जाता है पश्चिम बंगाल तीसरे नंबर पे, ठीक है, याद रखोगे, सबसे पहले तमिलनाडु, दूसरा कर्नाटक, तीसरा पश्चिम बंगाल, इतना याद रखना है आपको। भारतीय बागवानी डेटाबेस के अनुसार है ये डाटा, ठीक है, याद हो गया होगा आपको, समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद में महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, तमिलनाडु, राजस्थान, पश्चिम बंगाल प्रमुख पुष्प कृषि केंद्र के रूप में उभरे हैं भाई, ठीक है। अब आगे देखते हैं, कुल बागवानी उत्पादन में पुष्प उत्पाद उत्पादों की हिस्सेदारी एक दशमलव एक प्रतिशत है। कितनी है? एक दशमलव एक प्रतिशत है कुल बागवानी उत्पादकों की। इसके बाद में ये कुछ इम्पोर्टेंट नहीं है, आगे बढ़ते हैं थोड़ा। कट कट फ्लावर और खुले फूल की हिस्सेदारी कितनी है ये देख लोगे आप, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं हैं। फूलों की खेती का महत्व, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, अपने को समझना है इसको, है ना। फूलों की खेती बागवानी उद्योग की सबके सबसे संभावित घटकों में से एक है जो सौंदर्य, सामाजिक और आर्थिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। वाणिज्यिक फूलों की खेती का महत्व इस प्रकार है, ठीक है। तो मैंने आपको ऊपर भी समझाया था कैसे है भाई। सबसे पहले महत्व कट फ्लावर का देखते हैं। कट फ्लावर, कट फ्लावर मैंने बोला था ना, जिसमें अपन डंठल के साथ फूल को तोड़ते हैं तो वो कट फ्लावर में आएगा, ठीक है। तो ये क्या, कट फ्लावर को डंठल के साथ विशेष रूप से गुलदान में लगाने के लिए काटा जाता है। जो गुलदस्ते नहीं होते क्या, अपने जो गुलदस्ते होते हैं इस टाइप के गुलदस्ते होते हैं, ठीक है, देखे होंगे आपने। तो ये कट फ्लावर को क्या है, इस टाइप से लगाने के लिए गुलदस्ते में, देख पा रहे हो आप, समझ पा रहे होगे, इस टाइप से लगाने के लिए गुलदस्ते में इस टाइप से लगाने के लिए क्या है, डंठल सहित इनको काटा जाता है। तो ऐसे जब गुलदस्ते में लगाया जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, कट फ्लावर फूल। ये समझ पा रहे हो आप, ये कौन कौन से हैं भाई, गुलाब, कॉर्नेशन, क्रिसेथेमम, ऑर्किड, जर, जेरबेरा, लिली, ग्लेडियोलस, ये सब पौधे जो रहते हैं ना, डंठल वाले फूल रहते हैं। ये क्या है, डंठल वाले फूल रहते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं कट फ्लावर। क्या बोलते हैं, कट फ्लावर, है ना, समझ में आ जाएगा। और ये कट फ्लावर आपको एग्जाम में जरूर आएगा, ये क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जरूर आना है, ठीक है। <clears throat> आगे समझो खुले फूल, खुले फूल में हम माला बना लेंगे, हैं, जिसमें डंठल नहीं होता, माला बनाने के काम में आ जाएगा। सजावट, अलंकृत सजावट धार्मिक कार्य में, हैं, ये सब काम में आता है। खुले फूल कैलिक्स के ठीक नीचे पौधों से चुनकर तोड़े जाते हैं, चुनकर तोड़े जाते हैं। आपने देखे होंगे ना, आप माले बनाते होंगे, ठीक है, जब पूजा पाठ में माले लगते हैं तो चुने हुए फूल की माला बनाते हैं हम, डंठल वाले फूल की नहीं बनाते हैं ना। तो इसमें डंठल जुड़े हुए नहीं रहते। खुले फूल बहुत मांग विशेष रूप से एशियाई देशों में होती है और खुले फूल से हम क्या क्या करते हैं कि इनसे माला बना लेते हैं, अलंकरण सजावट के लिए काम में आते हैं। कौन कौन से फूल हैं ये आगे अब देख सकते हैं, है ना। गेंदा हो गया, चमेली हो गया, कंदरा होगा, गिलार्डिया हो गया, कॉस क्रोसेंड्रा हो गया, ये सब बच्चों क्या है, खुले फूल है। तो मैंने दोनों चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से समझाया है, कट फ्लावर और खुले फूल। आसानी से समझ में आ गई होगी और नहीं आई है तो आप इसको फिर से देखोगे, ठीक है। कट ग्रीन्स का उत्पादन, कट ग्रीन्स या कट फॉलिएज पत्ते और तने रूप, रंग और ताजगी में आकर्षित होते हैं, ठीक है। ये लंबे समय तक स्थायी रहते हैं और फ्लोरिकल्चर ट्रेड में इनकी काफ़ी मांग है, ठीक है। इनका उपयोग फूलों की व्यवस्था में कटे हुए फूलों के साथ भराव के रूप में किया जाता है। तो ये जो होते हैं पत्ते वाले वो होते हैं, सजावट के लिए उपयोग किए जाते हैं, ठीक है। तो इनको क्या होता है, कट फ्लावर के साथ में यूज़ किया जाता है ना, गुलदस्ते में लगाने के लिए। <clears throat> कट ग्रीन्स कहा जाता है इनको। ताज़े और सूखे फूलों की डिज़ाइन के रूप में और पुष्प गहने आदि के लिए बहुत सारे उपयोग में हम कर सकते हैं गुलदस्ते के रूप में, ठीक है। अब आगे बात करते हैं गमले में लगे हुए पौधे। गमले में लगे हुए पौधे ये तत्काल बागवानी और आंतरिक हेतु साथ ही साथ बाहरी सजावट के लिए काफ़ी व्यावसायिक महत्व है, ठीक है। पॉन्टेड प्लांट को जहाँ ज़रूरत हो वहाँ ले जाया सक, जा सकता है। तो आप जब गमले में पौधे लगाते हैं तो उससे फ़ायदा ये होगा कि आप पौधा लगा लिए हो तो जहाँ चाहे आप वहाँ गमले के पौधों को आप ले जा सकते हो, है ले जा सकते हो क्या नहीं? इसलिए आपको गमले में पौधे लगाने से ये फ़ायदा मिल जाता है, ठीक है। पॉन्टेड प्लांट को आप क्या कहीं भी ले जा सकते हैं। ये सजावटी पर्ण समूह या फूलों में से एक हो हो सकते हैं। उनका उपयोग घरों, कार्यालयों, वाणिज्य परिसरों, कॉरपोरेट कार्यालयों, होटलों, मा, मालों, मॉल मॉल जो रहते हैं ना बड़े बड़े, वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो गमले इनको, है ना। तो ये एक तरीके से गमले में फूल लगाना, ये मतलब सजावट करना, ये अच्छा मतलब कि सौंदर्य के लिए अच्छा होता है, इसलिए हम ज़्यादा इसको यूज़ करते हैं। तो आप समझ गए होंगे गमले में फूल लगाने के या गुलदस्ता लगाने के क्या फ़ायदा होते हैं, है ना। फूल के बीज और रोपण सामग्री, अच्छी गुणवत्ता वाले फूल के बीज विशेष रूप से वार्षिक सजावटी पौधों और सजावटी रोपण सामग्री की बहुत मांग है, ठीक है। मिट्टी और जलवायु परिस्थितियों की एक अच्छी विविधता की उपलब्धता व्यवहारिक रूप से सभी प्रकार के फूलों के बीज उत्पादन में सक्षम बनती है, बनाती है, ठीक है। बिक्री के लिए वार्षिक रूप से फूलों के बीज बड़ी संख्या में उत्पादित हो किया जाते हैं। बल्बनुमा पौधों का बड़ी संख्या में बहुगुणन तथा विपणन किया जाता है, जैसे कि हैप्पियोलस है, ट्यूबरोज है, एमरिलिस, डहलिया, लिली, ये सब जो रहते हैं। तो बच्चों आप समझ पाए होंगे। इसके बाद में आगे देखते हैं नर्सरी। नर्सरी पौधों और रोपण सामग्री को बहुगुणित और उन उसकी आपूर्ति करने हेतु होती है। सजावटी पौधे की नर्सरी विभिन्न प्रकार के पौधों और रोपण सामग्री की आपूर्ति के लिए एक आकर्षक रिटेल या थोक व्यापार है नर्सरी, ठीक है। अब इसके बाद में मेन चीज़ समझते हैं लॉन। लॉन क्या होता है और ये एग्जाम में देखा गया है लॉन, ठीक है। लॉन क्या होता है समझते हैं ज़रा। लॉन देखे होंगे आपने, बड़े-बड़े कार्यालय हैं, स्कूल है, कॉलेज है, उनके सामने उनके सौंदर्य को बढ़ाने के लिए हम क्या लगाते हैं, लॉन लगाते हैं। और लॉन में सभी प्रकार के पौधे होते हैं, सभी सजावटी पौधे होते हैं, घास होती है, हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो देखें, यह खेत में, घर के सामने, खुली जगह और बगीचे में बनाया गया एक अच्छी तरह से बनाया हुआ मैदान है, ठीक है। लॉन विभिन्न उद्देश्यों और स्वच्छ हवा और सुरुच सुरुचिपूर्ण वातावरण प्रदान करने हेतु बनाया गया है, ठीक है। मतलब सौंदर्य को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, लॉन का उपयोग करते हैं। एक लॉन बगीचे का एक अभिन्न अंग है, बगीचे का अभिन्न अंग है जो दर्शकों के लिए एक सुंदर वातावरण प्रदान करता है, ठीक है। और मानव शरीर के फेफड़े की तरह इसमें पर्यावरण को ताज़ा ऑक्सीजन उत्सर्जित करता है। भाई आप लॉन लगाओगे, अच्छे अच्छे पेड़ लगाओगे, सजावटी पौधे लगाओगे तो आपको अच्छी अच्छी ऑक्सीजन भी मिलने वाली है ना। ये फ़ायदा होगा लॉन लगाने से। तो लॉन लगाने, लॉन क्या होते हैं, लॉन को लगाने से फ़ायदे क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पढ़ के एग्जाम में लिखना होगा। अगर आगे आपका क्वेश्चन ऐसा आ सकता है, लॉन किसे कहते हैं और लॉन के महत्व को समझाइए, ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा तो बच्चों आप छोड़ के नहीं आओगे, इलेवेंथ के बच्चे हो आप, ठीक है। तो आपको क्या छोड़ के नहीं आना है, पूरा पेपर करके आना है। कभी भी आप एग्जाम देने बैठोगे तो कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आओगे, क्योंकि एग्रीकल्चर वाले हैं अपन लोग, है ना। तो एग्रीकल्चर वाले तो सारा पेपर आप मन से भी कर सकते हो। पहले चीज़ें जो बन रही हैं उनको कर लो, उसके बाद में जो नहीं बन रहे हैं आप उनको छोड़ कर नहीं आना है। ये एग्रीकल्चर वाले की परिभाषा नहीं है भाई, है ना। अब देखते हैं ज़रा परफ्यूम का उत्पादन फूलों से कैसे होता है। परफ्यूम का उत्पादन फूलों से होता है कि नहीं? तो फूलों से परफ्यूम की इस तरह प्राकृतिक पुष्प अर्क की मांग दिन पर दिन बढ़ रही है। कुछ फूलों जैसे कि गुलाब हो गया, चमेली हो गया, स्क्रू हो गया, स्क्रूपाइन और ट्यूबरोज का उपयोग सुगंधित तेलों के लिए निष्कर्षण हेतु किया जाता है। तो बहुत सारे जो बहुत सारे फूल होते हैं उनका उपयोग बच्चों हम क्या करते हैं, परफ्यूम बनाने के लिए हम करते हैं ना, परफ्यूम बनाने के लिए यहाँ पे फूलों का उपयोग किया जाता है। ठीक, ये भी समझ में आ गया होगा आपको। ज़रा आगे बढ़ें। सूखे फूल, चूँकि ताज़े कट फ्लावर और कट फॉलिएज तुलनात्मक रूप से अल्पकालीन होते हैं और इसकी इनकी उपलब्धता की अवधि सीमित होती है, इसलिए सूखे फूलों की तकनीक का उपयोग किया जाता है जिसमें फूलों को आसानी से सुखाया जा सकता है, सुरक्षित किया जा सकता है और उन इसकी सुंदरता को बनाए रखने के लिए संसाधित किया जा सकता है। साथ ही साथ लंबे समय तक इसकी कीमत भी तय की जा सक रख सकती है। ठीक है, हवा से सूखे और ज़्यादातर सूखे फूलों के रूप में उपयोग किए जाने वाले सामान्य उदाहरणों में एक्रोकिनम, डेह डहेलियास, लार्कस्पर, हेलिक्रिस्पम, कमल की फली आदि शामिल है। ठीक है, ये सब क्या है, सूखे फूल के रूप में हम उपयोग इनका करते हैं। ठीक है, निर्यात में ये उत्पादन 60 से 70 प्रतिशत तक होते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम रंग पिगमेंट का निष्कर्षण। फूलों का उपयोग प्राकृतिक पिगमेंट्स निकालने के लिए किया जाता है। फूलों से निकलने निकाले गए कैरोटेनाइड्स का उपयोग दवाइयों, खाद्य पदार्थ की खुराक और पशुओं के भोजन में इस्तेमाल होने वाले खाद्य पदार्थ और खाद्य रंग के रूप में हम क्या करते हैं, फूलों का उपयोग करते हैं। मुर्गी पालन उद्योग में अंडे की जर्दी के पीले रंग को गहरा करने के लिए हम फूलों का उपयोग करते हैं, है ना। गेंदा की पंखुड़ियों को एक फीड योजक के रूप में उपयोग किया जाता है। मतलब कि बच्चों, आप जो फूलों का उपयोग क्या कर रहे हो कि रंग के रूप में भी, कलर के रूप में भी आप फूलों का उपयोग कर रहे हो। ठीक है, बहुत उपयोगी होते हैं फूल। उसके बाद में देखते हैं प्रदूषण मुक्त वातावरण। वायु प्रदूषण की जांच में पार्क और पौधों जैसे खुले स्थानों की भूमिका एक जाना माना तथ्य है। ठीक है, पार्कों को शहरों और फेफड़ा माना जाता है। ठीक है, सजावटी पौधे पर्यावरण को सौंदर्य और स्वास्थ्य के लिहाज से बेहतर बनाने में मदद करते हैं। कुछ पेड़ शहरी क्षेत्रों में वायु और ध्वनि प्रदूषण को रोकने के लिए उपयोग किए जाते हैं। क्या होता है बच्चों, हम जो पेड़ लगाते हैं, कहाँ लगाते हैं पेड़? जो जो पेड़ लगाए जाते हैं रास्तों में, आजू बाजू जो पेड़ लगाए जाते हैं, है ना, तो वो पेड़ों का उपयोग क्या होता है कि ज़्यादातर आजू बाजू पेड़ एक तो प्रदूषण को मुक्त करने के लिए लगाए जाते हैं, और प्रदूषण को मुक्त करेगा और क्या करेगा, कि जितनी भी धूल है, धूल है वो उसमें चिपक जाएगी, तो उससे क्या होगा, प्रदूषण हर टाइप से और ध्वनि प्रदूषण भी से भी मुक्ति मिलेगी, है ना, ध्वनि प्रदूषण भी कम होगा। ये पेड़ों का फायदा है। सौंदर्य शास्त्र की दृष्टि से फूलों का बड़ा महत्व है। सौंदर्य के लिए हम फूलों को लगाते हैं, पवित्रता, सौंदर्य, ये सारी चीज़ें आप जानते हो, इसको समझ लेना, ठीक है। मनोवैज्ञानिक, फूलों को घर या अस्पताल या पुनर्वास केंद्रों में बीमार सदस्य को और सामान्य तौर पर परिवार के सदस्यों या दोस्तों के को दिए जाने पर शांति और आराम की भावनाएँ क्या होती हैं, यहाँ आती हैं। वे व्यक्तिगत विकास और संतुष्टि के उच्च स्तर को प्राप्त कर, करने में मदद करता है, ठीक है। इसके बाद में भूनिर्माण, भूनिर्माण बर्बादी या अन्यथा एक तरह से मुक्त भूमि का उपचार है जो इसे आकर्षक और सुंदर बनाने का लक्ष्य रहता है। तो फूलों को देखे होंगे आपने कितना ज़्यादा महत्व है, सौंदर्य के लिए कर रहे हैं, परफ्यूम बनाने के लिए कर रहे हैं, मनोवैज्ञानिक धारणा को अच्छी करने के लिए कर रहे हैं, प्रदूषण को मुक्त करने के लिए कर रहे हैं, रंग पिगमेंट बनाने के लिए कर रहे हैं। कितना ज़्यादा फूलों का हाँ यहाँ उपयोग है, सौंदर्य के लिए कर रहे हैं, है ना, बहुत ज़्यादा फूलों का यहाँ उपयोग है। अब एक आगे की चीज़ पढ़ते हैं, ये क्वेश्चन बन के आ जाता है, आंतरिक बागवानी। बच्चों, यह घर के अंदर बढ़ते पौधों को आंतरिक बागवानी के रूप में जाना जाता है। यह न केवल घर के अंदर सुंदर, सुखद और आकर्षक बनाता है, बल्कि हवा की गुणवत्ता में सुधार करता है और एक क्षेत्र में ताजगी लाता है। घर के अंदर आप मनी प्लांट लगाते हो और भी पौधे ऐसे हैं जो गमले में आप लगाते हो, घर के अंदर लगाते हो, तो उससे क्या होगा, शुद्ध ऑक्सीजन आपको मिलेगी, घर के सौंदर्य का आप सौंदर्य को बढ़ा सकते हो। ये इतने फ़ायदे आपको मिलने वाले हैं आंतरिक बागवानी से, ठीक है। तो आपने समझे होंगे आंतरिक बागवानी किसे कहते हैं ना। फूलों को लगाने की व्यवस्था, फूलों को लगाने की व्यवस्था, फूलों की व्यवस्था फूलों के प्रदर्शन का सौंदर्य और कलात्मक रूप है जो मन को तरोताज़ा करता है। यह प्रबंधक को आजीविका का साधन प्रदान करता है। कट फ्लावर और खुले फूलों का उपयोग विभिन्न फूलों को लगाने की व्यवस्था हेतु किया जाता है ना, तथा विभिन्न अवसरों पर प्रस्तुत किया जा सकता है, जैसे कि शादी, जन्मदिन आदि, जब वे मेज पर एक केंद्र बिंदु के रूप में उपयोग किए जाते हैं तो उसकी सुंदरता बढ़ाते हैं, ठीक है। तो ये फूलों को लगाने की व्यवस्था होती है। भारत में फूलों की खेती की संभावनाएँ और वर्तमान स्थिति क्या है? बदलती जीवन शैली और प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि के कारण फूलों की खेती की मांग भी काफ़ी हद तक बढ़ गई है। वर्तमान में यह फूलों तथा इनके उत्पादनों की मांग में निरंतर वृद्धि के कारण व्यापारिक, एक मिनट, कारण व्यापार करने वाले लाभ में से एक बन गया है, ठीक है। क्या है भाई, बहुत बड़ा बड़ा व्यापार चलने लगा है। भारत में होने वाले फूलों के निर्यात में मुख्य रूप से ताज़े कट फ्लावर, ताज़े कट फ्लावर और सूखे फूल को ही भेजा जा रहा है निर्यात के लिए, ठीक है। फूलों की खेती में राजस्व उत्पादन के विभिन्न क्षेत्रों में cut flower production, loose flower, ठीक है, production, nursery, potted plant, seed industry, सुगंधित तेलों की निष्कर्षण और मूल्यवर्धित उत्पादन शामिल है, ठीक। उसके बाद में देखते हैं खुले फूल का उत्पादन तमिलनाडु में सबसे अधिक किया जा रहा है, खुले फूल का उत्पादन। इसके बाद कर्नाटक हो गया, फिर मध्य प्रदेश में, जबकि कट फ्लावर का उत्पादन पश्चिम बंगाल में किया जा रहा है, सबसे अधिक है। इसके बाद कर्नाटक, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश में उत्पादन है। ये तो स्थितियां हैं, इनको आपको याद बस रखना है। पर क्या है, चीज़ों को आप एक बार भी पढ़ लोगे ना तो आपको पूरी चीज़ें सही से समझ में आ जाएंगी। ये भारतीय फूलों की खेती की संभावनाएं हैं, क्या-क्या संभावनाएं हैं, ये आप ध्यान से इनको पॉइंट टू पॉइंट एक बार पढ़ लेना तो आपको समझ में यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसको मैं ज़्यादा डिटेल, लंबा वीडियो हो रहा है इसलिए मैं ज़्यादा नहीं पढ़ूंगा, ठीक है, आप इनको पढ़ लेना। अब एक मेन चीज़, आईएमपी चीज़ देखते हैं, सजावटी पौधों का वर्गीकरण जीवन काल के आधार पे। सजावटी जो पेड़ होते हैं बच्चों, उनका जीवन काल के आधार पे वर्गीकरण करते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं हम वार्षिक। वार्षिक वार्षिक जो पौधे होते हैं वो एक वर्ष में अपना जीवन काल कंप्लीट कर लेते हैं और फूल दे देते हैं एक वर्ष में, है ना। क्या करते हैं, एक वर्ष में अपना जीवन काल करते हैं कंप्लीट और फूल दे देते हैं, उनको वार्षिक कहते हैं। और जो द्विवर्षीय फूल होते हैं, और कौन-कौन से फूल हैं ये ध्यान से आप पढ़ लेना, ठीक है। अब इसके बाद में द्विवर्षीय फूल वो फूल होते हैं बच्चों, ऐसे फूल जो अपने बीज से बीज का जीवन चक्र दो मौसमों में, दो वर्षों में पूरा करते हैं, उनको द्विवर्षीय कहते हैं। द्विवर्षीय फूल, एक मिनट, तो द्विवर्षीय फूल किसको कहते हैं, जो दो वर्षों में अपना जीवन काल पूरा करते हैं। ऐसे फूल कौन-कौन से हैं, ये आप दिए हुए हैं, ये पूरे फूलों को आप पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद में सदाबहार। सदाबहार में क्या होता है बच्चों, ऐसे फूल होते हैं, ऐसे पौधे होते हैं जिनका जीवन चक्र दो वर्ष से अधिक होता है, वैसे क्या कहलाते हैं, सदाबहार। ये क्या है, जीवन काल के आधार पर फूलों का वर्गीकरण है, ठीक है। तो ये कौन-कौन से फूल हैं देख सकते हो आप, ठीक है, ये बारहमासी फूल हैं। इसके बाद में आ जाते हैं हम काष्ठी सदाबहार। एक मिनट, ये जो सदाबहार हैं, सदाबहार हैं जो, इनका क्या है, इनका भी वर्गीकरण किया गया है, एक काष्ठी सदाबहार और एक साकी का सदाबहार। तो काष्ठी सदाबहार वो होते हैं जो काष्ठी होते हैं, कठोर होते हैं, ठीक है, झाड़ियाँ और बेलों, बेले होते हैं, ठीक है, ज़्यादातर पेड़ झाड़ियाँ बेले होते हैं, वो काष्ठी होते हैं, ठीक है। तो ये काष्ठी कौन कौन से हैं ये आप पूरे देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद साकी, साकी उसमें नरम, नरम और सदाबहार मुख्य डंठल वाले पौधे होते हैं, नरम, तो इनको साकी, ये कठोर डंठल वाले होते हैं और ये नरम डंठल वाले होते हैं, ठीक है। तो ये इनको साकी कहते हैं, उनको काष्टी बोलते हैं। ये दिए हुए हैं काष्टी और ये, ठीक है। ये सदाबहार दो, सदाबहार के दो आपने प्रकार देखा। उसके बाद में हम, ये तो हो गया था जीवन काल के आधार पर। अब ये विकास के मौसम के आधार पर, विकास के मौसम के आधार पर सर्दियों का, सर्दियों का वार्षिक मौसम, गर्मियों का वार्षिक मौसम, ठीक है, सर्दियों का वार्षिक मौसम कम तापमान के साथ, जो कम तापमान जिनको चाहिए, सर्दियों की कठोरता के दौरान सर्दियों के मौसम में वार्षिक रूप से बढ़ना मुश्किल है। वार्षिक रूप से बीज सितंबर अक्टूबर में बोए जाते हैं और पौधरोपण अक्टूबर नवंबर में किया जाता है। सर्दियों में इस टाइप से होता है। सर्दियों का आप देख लियो और कौन-कौन से फूल हैं ये आप देख लो, ठीक है। उसके बाद गर्मियों का वार्षिक मौसम, गर्मियों में कब लगाते हैं इस, इनको कब बुआई करते हैं इसकी, मार्च अप्रैल के अंत में क्या कर देते हैं, रोपाई कर देते हैं। इसका फरवरी के अंत में क्या करते हैं, रोपाई करते हैं और मार्च के अप्रैल में, मार्च और अप्रैल में क्या करते हैं, रोपाई कर देते हैं। ये कौन-कौन से फूल हैं ये आप देख सकते हो गर्मियों वाले। फिर उसके बाद बरसात में, बरसात के मौसम में, बरसात के वार्षिक मौसम में क्या करते हैं हम, जून में बोया जाता है और जुलाई में रोपाई कर दिया जाता है। ये कौन-कौन से फूल हैं ये देख सकते हो आप, बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएंगे आपको। ये विकास मौसम के आधार पर सर्दियाँ, गर्मियाँ, बरसात में लगाए जाने वाले आपके फूल, ठीक है। फिर बाजार मूल्य के अनुसार, बाजार मूल्य के आधार पे खुले फूल हो गया और कट फ्लावर हो गए। खुले फूल जो बिना डंठल के होते हैं उन वो बेचे जाते हैं और कट फ्लावर जो डंठल वाले होते हैं, है ना। तो ये बाजार मूल्य के आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है, ठीक है। अब आगे देखते हैं पौधों के प्रकार के आधार पर, पौधों के प्रकार के आधार पर हर्बेसियस, हर्बेसियस घास, हर्बेसियस घास सजावटी जो ली, लिलियम, वर्बेना, वायोलो, वायोला, है ना, ये होते हैं हर्बेरियम घास। इनको इस टाइप से पौधे के आधार पर बेचा जाता है। अब झाड़ियाँ, झाड़ियाँ, झाड़ियाँ कौन कौन सी हैं, बोगनविलिया, चमेली, लास, लासनिया, ये झाड़ियों नुमा होती है इनकी संरचना, ठीक है। अब पेड़, पेड़ की बात कर लें, गुलमोहर, पलास, अमलतास, कदम्ब, ये सब क्या होते हैं, पेड़ होते हैं इनके, है ना। और आरोही लताएं, आरोही लताएं ये जो दिए हुए हैं पूरे फूल आप देख लेना। बल्बनुमा पौधे कौन कौन से होते हैं, ये लीली हो गया, नार्सिसस हो गया, ट्यूबरोस हो गया, ये सब हो गया, ठीक है। उसके बाद कृमि के पौधे, कृमि के पौधे क्रोकस, ये पूरे पढ़ सकते हो आप। प्रकंद वाले, प्रकंद वाले कैनेना, हेडिडियम, ये सब प्रकंद वाले। कंद वाले कौन से हैं, बेगोनिया। तो ये किस टाइप से हैं, ये पौधों के आधार पर हैं, झाड़ियाँ वाला है कि पेड़ वाला है कि लता वाला है, पौधों के आधार पर इनका वर्गीकरण किया गया है, ठीक है।
तो मैंने आपको आज जो पाठ पढ़ाया है बच्चों, ये इसको आप एक या दो बार ज़रूर पढ़ें। एक दो बार पढ़ेंगे आपको तो चीज़ें समझ में ज़रूर आ जाएंगी। सही विकल्प, सही जोड़ी, खालिस्तान, सारी चीज़ें आप आ, पाठ आ, मतलब बुक के पीछे से देख करके आप कर सकते हो, ठीक है। अब क्वेश्चन में आते हैं हम, एक मिनट, देख पा रहे हो आप क्वेश्चन। फूलों की खेती, फूलों की खेती के बारे में बहुत ही अच्छे से मैंने पाठ में समझाया, कर सकते हो। कट फ्लावर, खुले फूल, मैंने बहुत ही अच्छे से इसको समझाया हूँ शुरू में, ये भी आप कट ग्रीन, इसको भी सम, समझ सकते हो। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आईएमपी भी क्वेश्चन है, ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, ये ज़रूर आएगा, है ना, तो इसको आप ज़रूर देखेंगे, ठीक है। भारतीय ये वाला क्वेश्चन तो उतना आईएमपी नहीं है, पर आप पढ़ लेना ज़रूर, ठीक है। इसके बाद लॉन, लॉन क्या होते हैं और इसका महत्व क्या है, ये ज़रा ध्यान से आप पढ़ेंगे, है ना, बहुत ही। और आंतरिक बागवानी, ये भी मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। मैंने पाठ को पूरा समझाया हुआ है, उसी आधार पर पूरा आपका आएगा, उसी आधार पर क्या होगा, आएगा, है ना। तो ये आंतरिक बागवानी जो ये क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, है ना, इसको पढ़ लेना। तो ये इसके बाद में ये भी क्वेश्चन आप पूरा मैंने समझा दिया हूँ। ये सारी चीज़ें जो पाठ है बच्चों, इसको आप एक से दो बार देखोगे ना, ज़रूर आप इस वीडियो को दो बार देख लीजिए, आपको पूरा पार्ट ऐसे समझ में आ जाएगा कि आप एग्जाम में आसानी से लिख सकते हो, है ना। और हाँ, यूट्यूब चैनल में अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आगे मैं वीडियो जब डालूंगा तो सबसे पहले आपके पास में वीडियो, दूसरा वीडियो आ जाएगा, है ना। तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और लाइक ज़रूर करें और वीडियो को एक से दो बार ज़रूर देखें, तभी आपको चीज़ें समझ में हाँ आने वाली हैं। तो ठीक है, मैं अब अगले वीडियो में इकाई दो लेकर के आऊँगा, ठीक है। तब तक के लिए नमस्कार।